है कि एक नए वीडियो जिसमें आपको बताऊंगा आधारकाड को पानकाड के साथ लिंक कैसे करते हैं बहुत ईजी प्रोसेस है तो यह वीडियो पूरा जरूर देखिएगा और अपने आधारकाड को पान कार्ड के साथ लिंक कर दीजिएगा तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं सबसे पहले Google Chrome open कर लेते हैं कि यहां पर सर्च करेंगे हम आधार कार्ड लिंक टू पान कार्ड यह Google में सर्च किया इसमें पहले ही आपको लिंक मिल जाएगी इंकम टेक्स इंडिया की तो उस पर आपको क्लिक करना है यह उसका फॉर्म ओपन हो गया है आधार कार्ड को कैसे लिंक करना है उसका उसमें सबसे पहले पान नमबर के लिए कॉलम दिया हुआ है जिसमें आपको अपना पानकाड नमबर डालना है यहाँ पर आपको पूरा अपना पानकाड का डिटेल नमबर यहाँ पर लिख लेना है उसके बाद सेकंड नमबर का है आधार नमबर वहाँ पर आपका जो आधा से आपके अधारकाड में जे तैड़ से आपका लिखा है जैसा स्पेलिंग है आपके नाम का वैसा यह नवह पर अपको लिखना है उस नेडिवर सिभी गल्दी नहीं चलेगी यह तीनों कंपल्वर हैं यहां पर रेड कलर में स्टार किया हुआ है मतलब यह कंपल सरी आपको फिल अप करना ही है उसके बाद है I have only year of birth in my अधारकाड मतलब अधारकाड में आपके date of birth पूरा लिखा हुआ है या only year लिखा है उसके हिसाब से आपको यहां पर टीक करना है यह optional है टीक करोगे तो भी चलेगा नहीं करोगे तो भी चलेगा उसके बाद यहां पर एक capture है जिसमें एक image show है वो image के इसाब से आपको character type करने है वो type करने के बाद simply आपको link आधार काड़ पर click कर देना है जैसे ही आप link आधार काड़ पर click करेगे यहां पर notification show होगा आपको your pancard is linked with आधार काड़ ऐसा आपको notification show कर देगा तो बहुत easy process है आप easily कर पाएंगे अगर कोई problem है तो मुझे comment में जरू लिखेगा और अगर यह video आपको पसंद हो तो इसे share करिएगा और मेरी channel को जरू सब्सक्राइब करिएगा धन्यवाद thank you so much